दोस्तों, गोभी खाने के नाम पे अक्सर घर में हमारे बच्चे नाक भौं सिकोड़ते हैं, उनको गोभी खाना पसंद नहीं है। तो आज क्यों ना हम गोभी को न्यूट्रिशियस, हेल्दी और साथ साथ इतना टेस्टी और चटपटा बनाएँ कि बच्चे उसको ना कर ही ना पाएँ। Welcome to Madhu's food fun health दोस्तों। और आज हम बनाने जा रहे हैं सिजलर गोभी, जो इतनी अच्छी बनेगी कि आप लोग हाथ चाट के खाएँगे। एक मिक्सिंग बाउल ले लेते हैं, उसके अंदर फूल गोभी के मैंने छोटे छोटे टुकड़े कर दिए हैं और उसको मैं डाल देती हूँ। ये तकरीबन डेढ़ सौ से 200 ग्राम गोभी है। और फूल गोभी को काटने का तरीका आप लोग कैसे काटते हैं, मैं इसको हाथ से टीयर करती हूँ। जो नीचे का डंठल है उस पर मैं चाकू मार के उसके पीसेस कर लेती हूँ, लेकिन जो इसकी पंखुड़ियाँ हैं उसको आप हाथ से ही तोड़ सकते हैं। उससे आपका जो बीच में कट्स आके क्रश हो जाती है गोभी, वो नहीं होगी। थोड़ा सा रॉक सॉल्ट डाल रही हूँ, बहुत ही थोड़ा, और इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा तिल का तेल। आप और जो भी कुकिंग ऑयल यूज़ करते हैं आप वो भी डाल सकते हैं। मैंने मुश्किल से वन टीस्पून कुकिंग ऑयल इसमें यूज़ होगा पूरी डिश में, इससे ज़्यादा आपका ऑयल ही यूज़ नहीं होगा। तो air fryer को मैंने प्री हीट कर लिया है 180 डिग्री पे दो मिनट के लिए, और इसकी ट्रे पर अब मैं इसको रखने जा रही हूँ। और इसको air fryer में मैं 10 मिनट के लिए चलाऊँगी। ये पत्ते भी देख रहे हैं गोभी के, हम वैसे कभी नहीं खाते ये पत्ते, और ये chinese chaat जो हम बनाएँगे उसमें हम इन पत्तों को भी इस्तेमाल कर लेंगे। तो बस air fryer में रखने जा रही हूँ। इसको 10 मिनट के लिए इनिशियली रखेंगे। 8 से 10 मिनट के बीच में आपकी गोभी पार्शली कुक हो जाएगी। 8 से 10 मिनट air fryer में रखने के बाद हमारी गोभी आधी पक चुकी है। अब आप समझ गए होंगे कि इसका पर्पस क्या था। गोभी पकने में थोड़ा ज़्यादा टाइम लेती है, इसलिए हमने उसको हाफ कुक कर दिया है। बाकी की कुकिंग प्रोसेस अब हमारी सारी चीज़ों के साथ में होगी। तो अब इसके साथ में जाता है एक छोटे साइज़ का प्याज, मीडियम से भी छोटा ही समझिए, स्लाइस करके डाला है। ये सब्जियां आप अपने हिसाब से कस्टमाइज़ कर सकते हैं, आपको जितना कमती बढ़ती चाहिए उतना रखिए। मैंने एक कैप्सिकम ले लिया है, ये भी एक छोटे साइज़ का कैप्सिकम मैंने स्लाइस करके डाल रही हूँ। इसी तरह से टमाटर, टमाटर मैंने वो उठाया है जो थोड़ा जूसी नहीं है, कम जूसी वाला टमाटर उठाया है, मुझे इसमें जूसी नहीं चाहिए।
तो ये मैंने टमाटर डाल दिया। आप समझिए जितना आपका गोभी है उसके one fourth one fourth portions में बाकी vegetables यूज़ कर रही हूँ। और ये हो गया मेरा इटालियन सीजनिंग। आप कोई भी सीजनिंग आपकी जो मर्ज़ी हो, चाइनीज़, इटालियन, ऑरिगेनो आप डाल सकते हैं। थोड़ा सा काली मिर्च डाला और साथ में थोड़ा सा सॉल्ट और पहले गोभी में डाला था इसलिए बैलेंस कीजिएगा, थोड़ा कम डालिएगा। इन सबको थोड़ा सा मिक्स कर लेते हैं। अब बारी आती है हमारी सॉसेस की। मेरे कुछ फेवरेट सॉसेस और डिप्स, एक है चिली गार्लिक डिप और एक है शाजवान डिप। ये मैं हमेशा अपने फ्रिज में रखती हूँ, इससे हमारा काम बहुत आसान हो जाता है और चीज़ बहुत टेस्टी बन जाती है। बनाने को हम घर में भी बना सकते हैं, अगर हमारे पास नहीं है तो हम थोड़ी सी मिर्ची डाल दें, उससे भी हमारा काम चल जाएगा, थोड़ा गार्लिक डाल दें। ये हो गया सोया सॉस। सोया सॉस मैं तीन टीस्पून डाल रही हूँ। ये सब चीज़ें हमारे पास फ्रिज के अंदर अगर ये चार पांच चीज़ें पड़ी होती हैं तो हमारा चाइनीज़ जब हम बनाते हैं ना कोई भी, बस उसमें ये फटाफट डालिए और देखिए आपका चाइनीज़ कितना बढ़िया बन जाता है। मिक्स किया और अब थोड़ा सा केचप, मैं इसमें डेढ़ टेबल स्पून केचप डाल रही हूँ, आप अपने हिसाब से कस्टमाइज़ कर सकते हैं। ज़्यादा मीठा चाहिए तो थोड़ा ज़्यादा डाल दीजिए, कम मीठा चाहिए तो थोड़ा कम डाल दीजिए। ये सब चीज़ें अपने टेस्ट के हिसाब से आप कर सकते हैं। तो बस अब ये हमारा तैयार हो गया है। अब मैंने एक बेकिंग डिश ले ली है जो आप ओवन में रखते हैं, वही मैं air fryer में यूज़ करती हूँ बेकिंग डिश। उसके अंदर इस सबको ट्रांसफ़र करेंगे और अब फाइनली मैं इसको फिर से 180 डिग्री पे अनदर 10 मिनट्स के लिए रखने जा रही हूँ। तो बस पाँच मिनट के बाद इसको एक बार और टॉस दे देते हैं। निकाला मैंने air fryer से इसको, पाँच मिनट में हिलाकर और अनदर फाइव मिनट्स के लिए फिर से रख दूँगी। और ये हमारा फाइनल रिज़ल्ट हमारा बन के बिल्कुल तैयार है। छोटी सी भूख हो, आपको सिर्फ vegetables खानी है, आपको ब्रेड्स या राइस या रोटी नहीं खाना है तो ये बनाकर और एक हेल्दी मील खाइए दोस्तों। और मुझे ज़रूर बताइएगा कमेंट बॉक्स में कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। Madhu's Food Fun Health के साथ जुड़े रहिए, लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर कीजिए ताकि हम बहुत लोगों तक पहुंच पाएँ। Thank you so much for watching. फिर से मिलेंगे एक और रेसिपी के साथ एक नए एपिसोड।